दोस्तों, पालनहार का Renewal आप किस प्रकार करेंगे, पालनहार का वार्षिक सत्यापन किस प्रकार करेंगे, तो सबसे पहले ई मित्र पर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद में आपको पालनहार सर्च कर लेना है। एविल सर्विस में जाकर पालनहार सर्विस चयन करेंगे तो आपके सामने पालनहार रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में आप रिडायरेक्ट होकर पालनहार की वेबसाइट पे चले जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद में आपको एक ऑप्शन दिखेगा पालनहार Renewal, ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे। पहले तो आपको सबसे पहले जिस साल का करना है, यानी कि आपको अभी चौबीस पच्चीस का करना है तो यहाँ पर चौबीस पच्चीस सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एप्लीकेशन आईडी से भी आप सर्च कर सकते हैं, जन आधार या भामाशाह आईडी से भी सर्च कर सकते हैं। यदि आपका पास एप्लीकेशन आईडी नहीं है तो जन आधार आईडी से भी कर सकते हैं। अब इन दोनों में से यदि आपके पास कोई भी नहीं आया है तो आप ऐसा करना कि यदि उसका आवेदन आप खुद ने स्वयं किया है तो यहाँ पर अपने एप्लीकेशन में आकर अप्रूव्ड एप्लीकेशन में चला जाना है। यहाँ पर जितने भी आपने पालनहार के रजिस्ट्रेशन किए थे वो सभी की लिस्ट मिल जाएगी और आपको सामने एप्लीकेशन आईडी भी मिल जाएगी। यदि किसी भी ग्राहक के पास यदि नहीं है जन आधार आईडी और पालनहार आईडी तो यहाँ से आप इसे कॉपी कर सकते हैं। अपने यदि आपने खुद ने आवेदन किया है तो ही ये प्रोसेस लागू होगा, वरना एप्लीकेशन आईडी या फिर जन आधार आईडी आपको साथ में लाना जरूरी होगा। अब यहाँ पर चौबीस पच्चीस हम वापस सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी ले लिया है हमने और यहाँ पर हमने एप्लीकेशन आईडी डाल दिया है। सर्च पे हम क्लिक कर दिया है। सर्च पे क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा वेट करना होगा। अब यहाँ पर प्रोफाइल ओपन हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन पेंडिंग सत्यापन लंबित। तो इन दो बच्चों का हमें सत्यापन करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर नीचे बच्चे का सत्यापन इंटर आधार नंबर, अब हमें यहाँ पर आधार नंबर डालना है। उसके बाद में वेरीफाई शाला दर्पण पे क्लिक करना होगा। यदि बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ रहा है और शाला दर्पण पे उसके बायोडाटा लिंक है तो आपको कुछ नहीं करना है, ऑटोमेटिक इसका सत्यापन हो जाएगा आधार नंबर लगाने के बाद में। यदि बच्चे का वहां पर सत्यापन शाला दर्पण पे नहीं होता है तो हमें मैनुअल दस्तावेज अपलोड करने होंगे, शाला प्रधान के साइन करवाए हुए कि बच्चा हमारे पास पढ़ रहा है, कक्षा इतनी में पढ़ रहा है और यह अभी अध्ययनरत है, तो वो एक प्रमाण पत्र हमें अपलोड करना होगा। हमने शाला दर्पण पे क्लिक किया तो यहाँ पर वेरीफाई नहीं हो पाया है। अब हम वेरीफाई भामाशाह करेंगे तो वापिस हम आधार नंबर डालेंगे। वेरीफाई भामाशाह पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से डिटेल आ चुकी है। अब यहाँ पर बच्चा किस में पढ़ रहा है, सरकारी स्कूल में है, प्राइवेट स्कूल में है, वो सिलेक्ट कर लेना है। कितनी कक्षा में पढ़ रहा है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। प्रिंसिपल का नाम यहाँ पे डाल देना है, जो भी प्रिंसिपल है उसका नाम डाल देना है और जो प्रिंसिपल ये सत्यापन प्रमाण पत्र देगा वो अपना पूरा बायोडाटा उस प्रमाण पत्र पर लिख कर देगा। तो आप उस प्रमाण पत्र पर लिख जो लिखा हुआ है वो यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद में प्रिंसिपल का मोबाइल नंबर भी यहाँ पे डालना अनिवार्य है। उसके बाद में सेंटर का नाम यानी कि स्कूल का नाम, जो स्कूल का नाम है वो स्कूल का नाम आपको डाल देना है। स्कूल के नाम के बाद में आपको यहाँ पर सेंटर एड्रेस डालना है, जो स्कूल का एड्रेस है वो यहाँ पे डाल देना है। यदि बच्चा आंगनवाड़ी में है तो यहाँ पर सभी डिटेल आंगनवाड़ी की भरी जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर प्रमाण पत्र अपलोड करना है। जो भी विद्यालय से प्रमाण पत्र दिया है, एक इसका फॉर्मेट आता है जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो फॉर्मेट स्कूल से भरवा कर आपको ले आ जाना है। फिर यहाँ पर सेव डिटेल पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पर देखिए बच्चे का रिकॉर्ड सफलतापूर्व सहेज गया है। नवीनीकरण के लिए बच्चे का सत्यापन करना है तो यहाँ पर देखिए सत्यापित हो चुका है ये बच्चा। अब ये सेकंड रहा है, इसका भी वही प्रोसेस है, सेम प्रोसेस है। दोनों बच्चों के अध्ययन प्रमाण पत्र डालने के बाद फाइनल सबमिट पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर जो भी मुखिया है, पालनहार करता है, उसके मोबाइल पे ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी डालकर ओटीपी मानने पर क्लिक करें और उसके बाद में ये फॉर्म संबंधित पंचायत समिति में चला जाएगा, जहां से संख्या के विभाग द्वारा इसे अपलोड कर लिया जाएगा और जो भी पालनहार के पैसे अभी तक नहीं आए हैं वो आना वापस शुरू हो जाएंगे और जितना भी पेमेंट बकाया है वो भी मिलना शुरू हो जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।